हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। आएगा दोस्तों, आज अपन हिंदी के एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करते हैं। इसकी मैं आपके लिए प्रश्नोत्तरी लेकर आया हूं दोस्तों। और आपको मैंने जैसा कि बताया भी कि भाई अपन कल है जो कारक पढ़ने वाले हैं, तो दोस्तों आज अपना जो कारक का जो छः बज चुके हैं और कारक का जो ये टॉपिक पढ़ने वाले हैं, कारक प्रश्नोत्तरी हिंदी का, ये आपके लिए पीटीटी और अगर आप बीएसटीसी की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप पटवार की तैयारी कर रहे हैं भैया, या फिर आप रीट की तैयारी कर रहे हैं, तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आइए दोस्तों इस टॉपिक को अपन पढ़ते हैं। पहला प्रश्न आपकी मैं स्क्रीन पे दे रहा हूँ, लेकिन सबसे पहले अपन बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। फिर पहले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे इस प्रकार है, हिंदी में कारक के कितने भेद होते हैं? दोस्तों वैसे क्वेश्चन कारक जो टॉपिक की बात करें बहुत आसान टॉपिक है, वैसे कोई डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है ये कारक, ठीक है। तो राइट आंसर जो है अपन बात भी करेंगे इसमें दोस्तों, सारे प्रश्न आप सही कर सकते हैं, ऐसे ही इतने आसान तरीके से होने वाले आपके आज के प्रश्न ये। तो देखिएगा हिंदी में कारक जो है कितने प्रकार के होते हैं? बोले सर आठ प्रकार के होते हैं। अब कौन कौन से दोस्तों देखिएगा, मैं यहाँ पर थोड़ी सी डिटेल के साथ बताऊंगा दोस्तों। एक तो है अपना कर्ता, दूसरा है अपना कर्म, तीसरा है करण, और चौथा कौन सा है संप्रदान, ठीक है। और पांचवा कौन सा है? बोले सर अपादान। और सिक्स्थ कौन सा है? संबंध। और उसके बाद दोस्तों संबंध है, ठीक है। और उसके बाद अधिकरण, और उसके बाद अपना आ जाता है कौन सा? संबोधन, ठीक है। तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। अब देखिए आपको याद कैसे करना है विभक्तियां, इसकी हमें सबसे पहले ध्यान रखनी विभक्ति। विभक्ति दोस्तों जैसे कि ये देखिए प्रथम विभक्ति है, सेकंड, थर्ड विभक्ति, इस प्रकार से, ठीक है। ये कुल कितने हो गए? आठ हो गए दोस्तों। लेकिन आपको वो चिन्ह भी याद रखेंगे, रखने पड़ेंगे जो विभक्ति के जो चिन्ह है ना, जैसे कि आप विभक्ति भी कह सकते हो और चिन्ह भी कह सकते हो। कर्ता ने, कर्ता की विभक्ति क्या हो जाएगी? ने हो जाएगी। कर्म, कर्ता ने कर्म को, है ना, कर्म को, और दोस्तों करण, करण को, देखिए जब कोई भी कर्ता ने कर्म को करण से, है ना, करण से, दोस्तों देखिएगा ये विभक्तियां कहाँ पर काम आएगी, जो भी वाक्य बन रहा है और उस वाक्य में ये विभक्तियां प्रयुक्त होती है और उस प्रयुक्त से हमें, हम उससे लगा सकते हैं कि भाई इसका कारक क्या होगा। जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से अभी देखने वाले अपन, तो करण से या फिर के द्वारा, मतलब कि कोई माध्यम होना चाहिए, के द्वारा कोई काम हो रहा हो, ठीक है। और संप्रदान का हो जाएगा के लिए, ठीक है। और आगे दोस्तों बात करें कि भी अपादान, अपादान का मतलब हो जाएगा से, से का मतलब जैसे यहाँ पर देखिए से दो में आते हैं, एक तो करण में भी से आता है, जबकि वो से होता है के द्वारा, आ, मतलब कि किसी माध्यम से किया जा रहा है, किसी के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर जो ये से है ना, ये अलग होने के अर्थ में यहाँ पर होता है, ये अपादान वाला से अलग होने के अर्थ में काम आता है, ठीक है। आ, और यहाँ पर क्या है, संबंध, आगे आगे संबंध है ना, तो संबंध में दोस्तों क्या है, संबंध में का, की, के और रा, री, रे, इस प्रकार की अगर विभक्ति आती है तो वो आपका हो जाएगा कौन सा संबंध। और अधिकरण में दोस्तों मैं और पर, मैं या फिर पर, किसी के ऊपर या किसी के अंदर, तो दोस्तों ये अधिकरण हो जाएगा। और संबोधन में हे अरे ओ, हे अरे ओ, ये संबोधन में आ जाएगा दोस्तों, ठीक है, या हे ओ अरे या हे अरे ओ, तो इस प्रकार के ये संबोधन में आ जाएंगे दोस्तों। ये कारक तो हकीकत की बात करें तो ये आपके कारक हैं। अब इस पर आपकी सारी की सारी प्रश्नोत्तरी बनने वाली है। तो आइएगा दोस्तों यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, राम ने रोटी खाई में कौन सा कारक है? राम ने रोटी खाई में कौन सा कारक है दोस्तों, ये आपको बताना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? कर्ता कारक, कर्म कारक या फिर संबंध कारक या फिर करण कारक। तो दोस्तों राम ने रोटी खाई, तो अपन ने क्या पढ़ा अभी, ने किसमें पढ़ा, कर्ता में पढ़ा। तो दोस्तों बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, राम ने, ने यहाँ पर विभक्ति का प्रयुक्त हो रहा है, यहाँ पर विभक्ति प्रयुक्त हो रही है, तो कर्ता ने दोस्तों क्या किया, कर्ता जैसे कर्ता ये राम क्या है, कर्ता है, और यहाँ पर आ जाएगा आपका ने रोटी खाई, तो कौन सा कारक है, कर्ता कारक है। भैया आसान सा क्वेश्चन है, कोई गलत नहीं करेंगे, ठीक है। और इसमें क्या होता है दोस्तों, कर्ता कारक में, कर्ता कारक में क्रिया के करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं वैसे, ठीक है, इसकी परिभाषा भी यही है वैसे, क्रिया को करने वाले को कर्ता कारक ही कहते हैं दोस्तों, ठीक है। जैसे कि मैं आपसे पूर्ण रूप से बात करूं तो संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जो क्रिया को करने वाले का बोध करवाता हो, ठीक है साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है कि लोगों ने चोर को मारा, कौन सा कारक है? लोगों ने चोर को मारा, देखिएगा यहां पर क्या है, चोर आ रहा है और को मारा। देखिए दोस्तों लोगों ने छोर को मारा, तो यहाँ पर को किस में आ रहा है, बोले सर को तो कर्म में आ रहा है। देखिए दोस्तों कर्म में आ रहा है, यहाँ पर जो है ना बड़ा कंफ्यूजन वाला ये सवाल होता है दोस्तों ऐसे में कभी-कभी, ठीक है। तो आपकी जो सेकंड विभक्ति क्या आ रही है, छोर को मारा, तो ट्रिक ही आपको ध्यान रखना है, आ, इसमें आपका हो जाएगा कर्म, ठीक है, क्या हो जाएगा, कर्म हो जाएगा दोस्तों। राइट आंसर सी ऑप्शन, छोर को मारा, सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, संबंध कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला दोस्तों चिन्ह कौन सा है ये बताना है। संबंध कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा है? मैं होगा या के लिए होगा या रा होगा या फिर पर होगा। संबंध कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा संबंध दोस्तों, का की के रा री रे, है ना, का की के रा री रे। तो दोस्तों यहाँ पर क्या आ रहा है, रा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। ये भी बहुत आसान सा क्वेश्चन था। इसमें दोस्तों जब भी का की के रा री रे या फिर ना नी रे इस प्रकार के वर्ड अगर आए तो समझ लियो कि ये संबंध कारक है भैया, ध्यान रखना। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पे, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, तो भैया कारक बताना है, कर्म कारक, करण कारक या फिर अपादान कारक या फिर कर्ता कारक। तो दोस्तों देखिएगा यहाँ पर राइट आंसर आपको बताना है। से में देखिए एक तो के द्वारा होता है और एक दोस्तों अपादान से अलग होने के अर्थ में होता है। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है दोस्तों, तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, करण से के द्वारा। जैसे कि ये वृक्ष को काटता है लेकिन किसके द्वारा काटता है, तो भैया कुल्हाड़ी के द्वारा। तो दोस्तों द्वारा को ध्यान रखें, ठीक है। ये यहाँ पर जो है ना करण में जो से आएगा वो आ, से आएगा ना, ये इस से का अर्थ होगा के द्वारा किया जाना, और जो अपादान का से आएगा इसमें कहीं ना कहीं अलग होने का अर्थ निकलेगा मेरे दोस्तों, अलग होने का अर्थ निकलेगा। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है मतलब कि के द्वारा हो रहा है। पेड़ से फल गिरा, दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत आसान है। पेड़ से फल गिरा कौन सा कारक है भैया, संबंध कारक, कर्म कारक, करण कारक या फिर अपादान कारक। पेड़ से फल गिरा कौन सा कारक है, तो भैया अपना सभी का राइट आंसर अपादान हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है अलग होने की स्थिति में है। पेड़ से फल क्या हो रहा है, अलग हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है प्यारे दोस्तों, तो बिल्कुल ये अलग होने की स्थिति में उसे अपादान कारक कहेंगे। दोस्तों डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। देखिए दोस्तों टॉपिक सरल है, मैं इसमें आपका समय ज़्यादा ख़राब नहीं करना चाहूँगा, इसीलिए बहुत आसान सा टॉपिक है। वैसे अगर आप एक बार इसको पढ़ के करते तो भी और ही आसान लग जाता आपको। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में रूप से किसी अन्य शब्द के साथ संबंध या लगाव प्रतीत हो उसे अपादान या कर्म कारक या करण कारक या संबंध कारक कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी अन्य शब्द के साथ संबंध या लगाव प्रतीत हो उसे दोस्तों क्या कहते हैं, संबंध या लगाव प्रतीत हो, तो भैया संबंध कारक हो जाएगा राइट आंसर, डी ऑप्शन को लॉक करेंगे, है कि नहीं। कितना आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था ये भी आपका। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, हिमालय से गंगा निकलती है, इसमें कौन सा कारक है? हिमालय से गंगा निकलती है, तो भाई इसमें क्या हो रहा है? हिमालय से गंगा निकलती है, हिमालय से अलग हो रही है, ये क्या हो रही है? हिमालय से अलग होने की स्थिति में ये आ रही है इस साइड। तो दोस्तों क्या हो रहा है यहाँ पे राइट आंसर? हिमालय से गंगा निकलती है, तो भैया राइट आंसर अपना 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 अपादान कारक हो जाएगा भाई, बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन था। अगला प्रश्न है, कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा या फिर विभक्ति कौन सी है दोस्तों, ये आपको बताना है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह या फिर विभक्ति। तो भैया कर्म में तो अपने बात की थी कि भाई को है कि नहीं, को हो जाएगा राइट आंसर। बोले सर ने का किसका है? तो दोस्तों ने, ने मतलब कि का, की, के, ना, नी, रे, रा, री, रे, ये संबंध कारक का है दोस्तों, संबंध कारक की विभक्ति है, ठीक है। और दोस्तों अगर बात की जाए कि भाई का किसका है, तो दोस्तों का भी इसी संबंध का हो जाएगा, ठीक है। और से किसका है दोस्तों? से एक तो अपादान का भी है और एक अपना भैया करण का भी है, करण और अपादान दोनों का है, ठीक है। तो करण और अपादान दोनों का है, लेकिन अलग अलग स्थिति में। चलो साहब नेक्स्ट है, ऋतु ने बैल को मारा, इनमें से कौन सा कारक है? भाई ऋतु ने बैल को मारा, ये आ, हुआ तो अनर्थ है, नहीं मारना चाहिए, लेकिन ऋतु ने बैल को मार दिया, अब क्या होगा? इसमें कौन सा कारक क्या होगा? अब राइट आंसर ये बताना है, कर्म कारक होगा या फिर करण कारक या फिर संबंध कारक या कर्ता कारक। तो ऋतु ने बैल को मारा, बैल को मारा, तो भैया राइट आंसर अपना बैल को मारा है, तो क्या हो जाएगा? को कर्ता ने, है ना, कर्ता हो जाएगा, कर्ता ने है और लेकिन कर्म को है दोस्तों, कर्म को है, ठीक है। तो ए ऑप्शन अपना सही आंसर हो जाएगा। ऋतु ने बैल को मारा, ठीक है, तो भैया कर्म कारक हो जाएगा राइट आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। और अब अपन आगे बढ़ते हैं, हिंदी में कारक कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? ये क्वेश्चन बार बार बन रहा है। हिंदी में कारक के कितने प्रकार होते हैं? बोले सर आठ प्रकार होते हैं। आसान सा क्वेश्चन है, लॉक कर दीजिएगा सभी भाई बहनें, क्लियर ना। आगे बढ़ते हैं, जो कि कौन कौन से दोस्तों, ये आपको मैं बता चुका हूँ। कर्ता, देखिए आपको ऐसे भी याद रख सकते हैं मेरे दोस्तों, आप कैसे कि कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपादान से, संबंध काकी के और अधिकरण में पर संबोधन है अरे ओ, इस प्रकार से दोस्तों आपको याद करने पड़ेंगे। अगर कारक आठ याद कर लिया और विभक्ति के साथ कर लिए तो भैया कहीं रुकेंगे नहीं आप, श्योर है कि आप कहीं पे नहीं रुक पाएंगे। क्लियर है। अपना कार्य स्वयं करें, इसमें कारक कौन सा है ये बताओ। अपना कार्य स्वयं करें, इसमें कारक कौन सा है? संबंध कारक, संप्रदान कारक या फिर करण कारक या फिर कर्म कारक। अपना कार्य स्वयं करें दोस्तों, स्वयं करना तो संबंध कारक हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन है, ए ऑप्शन को लॉक कर देंगे यहाँ पे, ठीक है ना। अपना कार्य स्वयं करें, इसमें क्या हो जाएगा? कारक संबंध कारक हो जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें क्या है दोस्तों, देखिए जब वाक्य में किसी संज्ञा या सर्वनाम का अन्य किसी संज्ञा या सर्वनाम से संबंध हो उसे संबंध कारक कहते हैं। इसमें विभक्ति चिन्ह का, काकी रे, रारी रे, नानी रे, यही आता है।
ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं। तो अपना नेक्स्ट क्या है, पेड़ से पत्ता गिरता है, इसमें कौन सा कारक है दोस्तों? पेड़ से पत्ता क्या है, गिरता है, पत्ता गिरता है, कौन सा कारक है ये आपको बताना है राइट आंसर। तो दोस्तों पेड़ से पत्ता गिरता है मतलब कि अलग होने की स्थिति में है, क्या है, अलग होने की स्थिति में, तो भैया अपादान हो जाएगा। बी ऑप्शन से आ रहा है तो और से, इस से का अर्थ होता है अलग हो रहा है, हमें उसका भाव पता चल जाता है कि यहाँ पे अलग हो रहा है, तो भाई बी ऑप्शन को लॉक करेंगे अपन। अगला प्रश्न है, आलोक, आलोक माँ के लिए दवाई लाया, इसमें प्रयुक्त कारक कौन सा है? माँ के लिए दवाई लाया, इसमें कौन सा प्रयुक्त कारक है? कितना आसान क्वेश्चन है, देखो कितना आसान है, देख लीजिएगा। आलोक माँ के लिए, तो भैया के लिए किस में आता है, प्रयुक्त होता है? बोले सर के लिए संप्रदान में प्रयुक्त होता है, तो बिल्कुल डी ऑप्शन हो जाएगा। तो यही आपको ढूंढना है, इनमें से विभक्तियां, विभक्ति का क्या यहां पर लोप होता है वो आपको देखना है, तो डी ऑप्शन को लॉक कर देंगे। नंदू दूध पीता है, इनमें से कौन सा कारक है दोस्तों? इसमें कौन सा कारक है? नंदू दूध पीता है, कौन सा कारक है? कर्म कारक, कर्ता कारक, संबंध कारक या फिर करण कारक? दोस्तों इसमें राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? जैसे कि आपको मैं बात करूं दोस्तों, इसमें है ना कर्म कारक शब्द जो है सजीव, सजीव हो तो उसके साथ को विभक्ति लगती है, और निर्जीव दोस्तों अगर बात करें तो निर्जीव कर्म कारक के साथ विभक्ति को विभक्ति नहीं लगती, लेकिन यहाँ पर है तो सजीव पर इसमें कोई विभक्ति नहीं लग रही है दोस्तों। तो नंदू दूध पीता है तो राइट आंसर अपना कर्म ही होगा। जैसे कि गायत्री पढ़ रही है, जैसे मैं कह दूं कि भाई रेणु जो है जयपुर जा रही है, छात्र विद्यालय जा रहे हैं, माँ बच्चे को दूध पिला रही है, तो दोस्तों ये विभक्तियां जो है ना राइट आंसर अपना हो जाएगा कर्म हो जाएगा। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे यहाँ पे। मोस्ट क्वेश्चन था दोस्तों, ए ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर। और अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पे है, किस वाक्यांश में संप्रदान कारक है दोस्तों? किस वाक्यांश में संप्रदान कारक है? आपको मैं या हृदय से धन्यवाद देता हूं या फिर इस कृपा के लिए। देखिएगा तो संप्रदान ने अपन ने अभी क्या पढ़ा था? संप्रदान में अभी अपन ने पढ़ा था कि भाई के लिए, संप्रदान का के लिए पढ़ा तो आपको नहीं होगा, आपको अगर ऐसा हो तो भाई कर्म कर लेंगे। और मैं यहाँ पे मैं केवल आ रहा है, मैं और पर वो किस में आता है दोस्तों? वो अधिकरण में आता है, मैं और पर अधिकरण में आते हैं। हृदय से धन्यवाद देता हूँ, के द्वारा मतलब किसके द्वारा दे रहे हैं? हृदय के द्वारा, तो भैया हृदय से धन्यवाद देता हूँ, इसका मतलब हो जाएगा अपना आ, करण हो जाएगा, है ना, क्या हो जाएगा? करण हो जाएगा। और इस कृपा के लिए आ रहा है तो भैया वाक्यांश में संप्रदान का कारक जो हो जाएगा आपका डी ऑप्शन लॉक किया जाएगा। अच्छा सा क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, निम्न किस वाक्यांश में संबंध कारक है? किस वाक्यांश में संबंध कारक है? पुस्तकालय में, या राम की एक पुस्तक, या फिर बहुत समय से, या सुरक्षित रखी है। किस वाक्यांश में संबंध कारक है दोस्तों? संबंध में क्या आता है? संबंध में आता है भैया, जैसे कि मैं आपसे बात करूं तो का की के नानी रे रानी रे ये आता है, या फिर उसका कोई संबंध हो। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? का की के, इनमें से कोई प्रयुक्त होता है कहीं किसी में? बोले सर हो तो रहा है, ये रहा, बिल्कुल बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा आपका, है ना। बस ऐसे ही तो देख के आपको करना है, बस आपको ये कारक इस प्रकार से याद करने हैं। दोस्तों पेट के लिए मनुष्य क्या नहीं करता, इसमें कारक कौन सा है? पेट के लिए मनुष्य क्या नहीं करता भाई, इसमें कारक कौन सा है? कर्म कारक है, कर्ता कारक है, या संबंध कारक है, या फिर इनमें से कोई नहीं। पेट के लिए मनुष्य क्या नहीं करता, के लिए यहाँ पर भी प्रयुक्त हुआ है, इसमें क्या विभक्ति प्रयुक्त हुई भैया? के लिए। तो कर्म, कर्म का तो दोस्तों क्या है, कर्म का तो अपना को है, ठीक है, और कर्ता का क्या है, कर्ता ने कर्म को। संबंध का दोस्तों क्या है, संबंध में का की के रारी रे। तो भैया राइट आंसर अपना डी ऑप्शन हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, मतलब कि के लिए किसके लिए प्रयुक्त होता है दोस्तों? के लिए, के लिए संप्रदान में प्रयुक्त होता है दोस्तों, संप्रदान में प्रयुक्त होता है। तो भाई ये चीज आपको ध्यान रखनी है। प्रश्न है कारक का अर्थ होता है दोस्तों, ये बताना है कारक का अर्थ होता है क्या हो जाएगा राइट आंसर। कारक का अर्थ क्या होता है? कराने वाला, या फिर करने वाला, या बताने वाला, या फिर किया जाने वाला। कारक का अर्थ होता है दोस्तों करने वाला, है ना। बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। कारक अर्थ यही होगा, बी ऑप्शन बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों। कारक का अर्थ होता है करने वाला। कारक को प्रकट करने के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला चिन्ह क्या कहलाता है? कारक को प्रकट करने के लिए जो प्रयुक्त किया जाने वाला चिन्ह होता है वो क्या कहलाता है? यही तो आंसर आपको बताना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आसान है भैया, ए ऑप्शन को लॉक करेंगे, विभक्ति को लॉक करेंगे। अपन किसको लॉक करेंगे? विभक्ति को लॉक करेंगे। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। विभक्ति मैं आपको कई बार बता चुका हूं। व्याकरण में कर्ता कारक कहते हैं दोस्तों, व्याकरण में कर्ता कारक कहते हैं किसे कहते हैं कर्ता कारक? कारक को, या विभक्ति को, या क्रिया करने वाले को, या क्रिया न करने वाले को। व्याकरण में कर्ता कारक दोस्तों क्रिया करने वालों को कहते हैं भैया। सी ऑप्शन यहाँ पर भी आप सबका राइट आंसर हो जाएगा। अधिकरण में कौन सी विभक्ति का लोप होता है दोस्तों, ये बताना है। अधिकरण में कौन सी विभक्ति आती है ये आपको बताना है। राइट आंसर क्या ही हो जाएगा बता दो।
अधिकरण में कौन सी विभक्ति? दोस्तों अधिकरण में क्या है, एक तो है मैं और एक है पर। क्या है, मैं और पर है, इसमें को तो दोस्तों है नहीं। को किसमें आता है? बोले सर कर्म में आता है। ने किसमें आता है? बोले सर ने तो जो है अपने उसमें संबंध में आ जाता है। तो मैं और पर जो है ना मेरे दोस्तों, ये अधिकरण में मैं और पर आता है, तो इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। और से तो अपादान में भी आता है और करण में भी आता है भैया। और अगला प्रश्न है, अगला है कि विभक्ति को अन्य किस नाम से जाना जाता है। जो विभक्ति होती है दोस्तों इसको अन्य किस नाम से अपन जानते हैं, ये आपको बताना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, मोस्ट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बता दीजिएगा। विभक्ति को अन्य किस नाम से जानते हैं, प्रत्यय, अप्रसर्ग या फिर परसर्ग या फिर उपसर्ग। विभक्ति को अन्य परसर्ग के नाम से जानते हैं मेरे दोस्तों। क्या सी ऑप्शन को यहाँ पर भी आप लॉक करेंगे। बहुत ही अच्छा सा और शानदार क्वेश्चन है, आगे बढ़ेंगे और अगले प्रश्न को देखेंगे। राधा ने नृत्य किया, मैं कार्य क्या है, राधा ने क्या किया, राधा ने नृत्य किया दोस्तों, राधा ने नृत्य किया। लेकिन इसमें क्या है, आसान सा क्वेश्चन है, करण दोस्तों होगा या संप्रदान या कर्म या कर्ता। देखिए अपने पीछे दोस्तों बात की है वैसे, देखिए एक जो है ना काकी के नानी रे नानी रे और एक है रारी रे, ये किसमें प्रयुक्त होते हैं दोस्तों, ये तो होते हैं संबंध कारक में, लेकिन वहां पर कुछ न कुछ संबंध भी होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर राधा ने नृत्य किया, राधा ने नृत्य किया, तो ने किसमें आता है, सबसे पहले अपन पढ़ते हैं कर्ता ने, है ना, कर्ता ने कर्म को। तो दोस्तों इस प्रकार से कर्ता ने हो जाएगा आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ने हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है, डी ऑप्शन। मैंने जहां जहां पर भी मेरे दोस्तों बताया ना इस क्लास में कि भाई क्या कर्ता का क्या हो जाएगा, कर्ता का ने होगा, जहां पर भी ने ऑप्शन था ना उसमें मैंने कर्ता नहीं बताया, तो ध्यान रखना ने का कर्ता होगा ही, आप सबको पता है। वैसे जैसे मैंने पच्चीस नंबर क्वेश्चन पे शायद क्या बताया होगा इसमें, देखिए अधिकरण में कौन सी विभक्ति, अधिकरण में तो मैं पर है, लेकिन मैंने आपको यहाँ पर न का क्या बताया होगा, न का बताया होगा, संबंध भी बताया होगा, है ना। लेकिन संबंध के साथ साथ दोस्तों महत्वपूर्ण है कर्ता, कर्ता का तो ओपनली बिल्कुल न ही है वैसे, और संबंध का काकी के रारी रे और उसके बाद नानी रे आता है। चलो सर अगला प्रश्न है नंबर अट्ठाईस आपकी स्क्रीन पे, इसमें आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है सर। अगला है वह पत्र लिखता है, वह पत्र लिखता है मैं कौन सा कारक है, वह पत्र लिखता है तो भाई ए ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर, बिल्कुल है ना। तो वह पत्र लिखता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कर्म के बारे में दोस्तों, जहाँ पर कर्म कारक शब्द सजीव हो तो उसके साथ को विभक्ति लगती है वैसे, और वह पत्र लिखता है किसी न किसी को लिखता है। तो दोस्तों जैसे गायत्री पढ़ रही है, गायत्री पढ़ रही है तो किसको पढ़ रही है, ठीक है, हाँ तो बिल्कुल जो है राइट आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा, आसान सा है। और अगला प्रश्न है कारण का शाब्दिक अर्थ क्या है दोस्तों, करण का शाब्दिक अर्थ क्या है, साध्य है, साधना है, साधन है या फिर उद्देश्य है। करण का शाब्दिक अर्थ आपसे पूछ, तो क्या हो जाएगा राइट आंसर, करण का शाब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा।
सी ऑप्शन साधन हो जाएगा करण का शाब्दिक अर्थ। दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है। बहुत ही आसान है, वैसे कई बार मैं आपको बता चुका हूँ, इसका आंसर आपको बाहर ज़रूर देना होगा, ज़रूर ज़रूर देना होगा बाहर आके कमेंट सेक्शन में। दोस्तों ये टॉपिक कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, मैंने आपको बताया कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान के लिए, अपादान से संबंध काकी के, नानी रे और रारी रे, और अधिकरण में पर संबोधन हे अरे ओ, बस इतने से आठ कारक आपको याद रखने, कभी आप ज़िंदगी में भी गलत नहीं करेंगे दोस्तों, ऐसे आप अगर याद कर लेते हैं तो बस आसान है, रटने तो पड़ेंगे साहब, रटना तो पड़ेगा। और दोस्तों अगला जो है अपना विलोम शब्द या फिर पर्यायवाची आएगा जो टॉपिक, उसमें तैयार रहिए और जो भी आएगा वो बता देंगे आपको। अगर आप B S T C P T T की तैयारी करें तो भैया इस प्रकार से अपन ये सारे टॉपिक क्लियर और कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए आप सबका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है, आशा है कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी। कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पर भी है जो आपको हाँ, थोड़ा सा डिफिकल्ट लगा होगा, वैसे ये कारक अगर आप याद कर लेते तो आसानी है। तो आप सबका आभार, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।